नमस्कार, low cost advance fish farming channel में आपको स्वागत है। सबको मेरी तरफ से नया साल का हार्दिक शुभकामनाएं। मैं काफ़ी दिन से वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ, इसके लिए तहे दिल से दुखी हूँ। मैं थोड़ा निजी कारण में कुछ मैं चीज़ में व्यस्त था, इसलिए मैं वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ। काफ़ी मुझे चाहने वाले बंदे ने मेरे को काफ़ी बार फ़ोन भी किया, सर काफ़ी दिन से वीडियो नहीं आया, इसके लिए भी मैं सबको माफ़ी चाहता हूँ। अभी मैं थोड़ा प्रॉब्लम से उबर चुका हूँ, मेरा अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है और मैं नए रूप से आप लोगों के लिए नया नया सीरीज जो fish farming के आप लोगों को बेसिक वीडियो होगा, जो आप लोगों को काफ़ी हेल्पफुल होगा, वो मैं लाने का कोशिश करूँगा। आज मैं मेनली एक फ़िश के बारे में डिस्कशन करने वाला हूँ, वो है Jayanti rohu. आजकल नया जो फिश नॉर्मल जो रोहू काफ़ी तालाब में देखा गया है, जो रोहू का जो ग्रोथ है दूसरे मछली के तुलना में उतना ग्रोथ नहीं हो पा रहा है। एक्चुअली देखा जाए तो रोहू का ओरिजिनल जो ग्रोथ है वो ख़राब नहीं है, वो एक साल में एक स्पॉन से लगभग एक किलो से एक किलो दो सौ ग्राम तक होने का क्षमता रखता है। फिर भी अगर स्पॉन नहीं हो तब भी 800-900 ग्राम होता है, लेकिन अक्सर देखा गया ये 200-300 ग्राम ही तक हो रहा है, उससे ज़्यादा नहीं हो रहा है। तो इसका कारण बहुत आदमी को पता नहीं है, इसके कारण वो गलत सीड भी उठाता है। इसका रीज़न मेनली यही है इनब्रीडिंग। देखा गया कि सेम तालाब का एक ही इलाका का मछली में अगर उसको क्रॉस करवाया जाए, क्योंकि अभी जो भी सीड हो रहा है वो मैक्सिमम नेचुरल ब्रीडिंग से सीड आपको मिलता नहीं है, वो आर्टिफिशियल ब्रीडिंग से ही आपको सीड मिलता है। इसलिए क्या होता है, जो हैचरी मालिक वो क्या करता है, एक ही इलाका का मछली उठाता है और उनमें ये आपस में ब्रीडिंग करवाता है। इसके कारण जो मछली का ग्रोथ जो एक्चुअली होना चाहिए तो धीरे धीरे कम हो रहा है। और दूसरी बात, मछली थोड़ा परिपक्व नहीं है होने के कारण भी मछली के वो अपना व्यवसाय लाभ के चक्कर में जल्दी से जल्दी अंडा पैदा करवा देता है और उसको स्पर्म तैयार करवाता है, जो हमें बाद में मिलता है तो हमें उसका प्रॉपर ग्रोथ नहीं मिल पाता है। ये ये जो सिलसिला इतने ज़्यादा तो बढ़ चुका है, तो उन्हीं जैसा सीड अभी हर जगह अवेलेबल हो चुका है। फिर उन्हीं के जो बच्चे बच्चे हो रहा है तो उनमें भी जो पुराना रोहू का ग्रोथ था वो पुराना रोहू का ग्रोथ अभी नहीं मिल रहा। दूसरी बात, जो पुराना रोहू रोहू का होता था उनमें बीमारी लड़ने का क्षमता भी पहले बहुत ज़्यादा होता था। आजकल देखा जाता है मछली में तालाब में कुछ ना हो, पहले रोहू को बीमारी लग रहा है। तो इस चीज़ को मद्देनज़र जो हमारा आईसीएमआर है भुवनेश्वर में स्थित, वो जो अपना फ्रेश वाटर कल्चर का जो रिसर्च सेंटर है भुवनेश्वर ने, उसने इस चीज़ को देखा। देखने के बाद इस चीज़ को इन लोगों ने काफ़ी एनालिसिस किया, इनके ऊपर काफ़ी परीक्षण किया, तब जाके इन लोगों ने एक नॉर्वे का टेक्निकल हेल्प के हेल्प हेल्प लेने के बाद इन लोगों ने पाँच नदी का मछली इकट्ठा किया। छः अलग अलग इन्वायरमेंट में तैयार किया, सेम टाइप का रोहू को इन लोगों ने कलेक्ट किया। इन्हें पाँच नदी का पाँच टाइप का नदी वाला जो रोहू है इनको इन लोगों ने कलेक्ट किया। इनमें से एक गंगा है, जमुना है, शतद्रु है, ब्रह्मपुत्रा है, ऐसे करके पाँच नदी है। तो पाँच नदी का मछली को कलेक्ट करने के बाद इन लोगों ने कंटिन्यू उनके खुद के क्रिएशन क्रिएट किया हुआ एक रोहू के साथ इन लोगों ने कंटिन्यू नौ साल तक इनके ऊपर क्रॉस ब्रीडिंग करवाया। क्रॉस ब्रीडिंग करने के बाद जो इनके पास रिजल्ट आया, जो इनके पास जो सीड तैयार हुआ, उस मछली का नाम इन लोगों ने दिया Jayanti Rohu. Jayanti rohu का मेन खासियत यही है इसका ग्रोथ। इसका ग्रोथ नॉर्मल मछली की तुलना में 30 से 40 परसेंट एक्स्ट्रा है। मतलब ये मछली एक सीड से अगर अच्छा एनवायरनमेंट, अच्छा खाना मिले तो बिल्कुल सीड से एक साल में डेढ़ किलो होने तक की इसका क्षमता रखता है। और दूसरी बात, एक काफ़ी इसके जो रोग प्रतिरोध क्षमता दूसरे मछली की तुलना में काफ़ी ज़्यादा है। तो ये मछली दूसरे मछली जितना जल्दी ये बीमार पड़ जाता है, ये मछली इतना जल्दी बीमार नहीं पड़ता। तीसरी बात, ये मछली किसी भी स्थिति में खाना ढूंढ के भी खा सकता है। हम जो बाहर के खाना देते हैं या तालाब के अंदर या बड़े जलाशय के अंदर जो भी नेचुरल फीड तैयार होता है, वो बहुत ही फास्टली इस चीज़ को ढूंढ के खुद को आ, खुद के मतलब एब्जॉर्ब कर सकता है। यार इसका डाइजेशन भी दूसरे मछली की तुलना में आ, अच्छा है। दूसरे बात, इसके मोर्टालिटी दूसरे मछली की तुलना में काफ़ी ज़्यादा हद तक ज़्यादा है। जैसे हम नॉर्मली एक स्पॉन का जब हम खेती करते हैं तो अगर हमने सौ स्पॉन डालते हैं तालाब के अंदर तो लगभग हमें सिक्सटी परसेंट तक मोर्टालिटी मिल जाता है, होता ही होता है। लेकिन सिक्सटी ये तो आदमी को डिपेंड करता है कितना मोर्टालिटी, पर नॉर्मल वाला अगर करेंगे तो सिक्सटी परसेंट तक मोर्टालिटी हो जाता है, उससे भी ज़्यादा होता है। लेकिन अगर Jayanti Rohu उस सेम प्रोसीजर में आप डालेंगे तो उनके मोर्टालिटी आपको फोर्टी परसेंट मतलब आपको लगभग बीस से तीस परसेंट कम हो जाएगा। तो इसके और अगर अच्छे से आप कर पाएंगे तो अस्सी नब्बे परसेंट तक इसके स्पर्म जिंदा रहने के जिंदा रहता है। तो इसीलिए Jayanti Rohu का आप लोग चयन कर सकते हो। ये आप सीड के बिजनेस में भी कर सकते हो। दूसरी बात, ये मछली पचनशील नहीं है। मतलब कभी क्या होता है, जब हम किसी मछली को दूर दराज में भेजते हैं तो कुछ मछली को देखना आप वो नरम पड़ जाता है, नरम पड़ने के बाद उसको रेट कम हो जाता है। या कुछ आदमी क्या करता है, उसको आइस में रख के सेल करता है। आइस में रख के सेल करने के बाद हर मछली स्टेबल नहीं हो पाता, वो ज़्यादा दिन तक रुकता नहीं है। लेकिन Jayanti Rohu का जो प्रोटीन स्ट्रक्चर है शरीर के अंदर, वो इतना जल्दी सड़ने वाले में नहीं है। वो उसके जो स्टोरेज कैपेसिटी है बाकी मछली की तुलना में काफ़ी उम्दा दर्जे मतलब ज़्यादा दिन तक वो रह सकता है। इसके कारण Jayanti Rohu आप मछली अगर ज़्यादा मात्रा में भी करते हो तो उसको स्टोरेज करके भी आप दूर दराज तक आप इसको आराम से सेल कर सकते हो। सबसे मेन तो बात यही है, हर मछली पालक चाहता है जो मेरे मछली का ग्रोथ दूसरे मछली की तुलना में ज़्यादा हो, क्योंकि मैं हम खर्चा करते हैं मछली को खाना खिला रहे, अगर उसको हम प्रॉपर ग्रोथ नहीं ले पाए तो हम लॉस, हमें लॉस का सम्मुखीन होना पड़ता है। तो इस चीज़ को दूर करने के लिए जो Jayanti Rohu आईसीएमआर ने इनोवेशन करके हमको दिया है, ये तो बहुत ही मतलब क्या बताओ, सोने पे सुहागा। इसको आप अगर टेस्ट भी करेंगे, जो नॉर्मल मछली है नॉर्मल मछली की तुलना में ये इसका टेस्ट भी बहुत ज़्यादा है। दूसरी बात इसके आ, आ, क्या बोलते हैं, इसके जो कलर है, इसका कलर आपका बॉडी के ऊपर थोड़ा व्हाइट के ऊपर रेड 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 टाइप का है, तो इसलिए देखने में भी ये बहुत ज़्यादा आकर्षक है। तो आप लोग अपना रोहू, जो रोहू का IMC का खेती करते हो, इसमें जो रोहू डालते हो, रोहू का जाए में जाएगा में आप लोग कोशिश करना Jayanti Rohu का अच्छा क्वालिटी, अच्छा सीड लेने के लिए। और एक दूसरी बात, जो Jayanti Rohu में इन ब्रीडिंग का प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं है, इनको जी इस हिसाब से तैयार किया गया जो Jayanti Rohu एक मतलब एक ही तालाब के अंदर अगर ब्रीडिंग करवा के भी आपको दे रहा है, तब भी इनको ग्रोथ जो नॉर्मल रोहू से बहुत अच्छा उम्दा मिलेगा। तो इसलिए जो Jayanti Rohu को फार्मिंग करेंगे अब लोग, तो इनके आपको बेनिफिट आपको पक्का मिलेगा। इसके बारे में अगर आप लोगों को फिर भी कुछ जानकारी हो चाहिए तो मुझे पक्का कमेंट करना। अगर मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और इसको शेयर भी करना। जय हिंद, नमस्कार।